भगबान की मर्जी के बिना कुछ नहीं हो पाता है। ज्यारखंड प्रदेश का एतिहाशिक रत्यात्रा पहली वार कोरोना महामारी के कारण 329 वर्षों के दौरान नहीं निकल पाया है। रत्यात्रा राची जिला के जगरनात मंदिर से निकाला जाता है। लेकिन इस बार भक्तों के लिए दुख की बात है। और भग्वान जगरनात मौसी बारी नहीं पहुच पाये हैं। जैसा की पंडित शर्यूनात मिश्र का कहना है की लाखों शर्धालू भिन भिन छेत्र से आते थे। हजारों दुकाने लगती थी। लगभग एक से शावालाक शर्धालू उपस्थित होते थे। दस करोड का कारोबार होता था। लेकिन इस बार फीका पड़ गया है। और कहा जा सकता है की यह एक दुखद बात है जिसके कारण रोजी रोटी का भी छिनना हो गया है। आज देखा जाय तो कोरोणा महामारी के कारण यह इस्तिती देखने को मिलता है। लेकिन कहा जाता है भगबान की मर्जी के बिना कुछ नहीं होता है जो देखने को मिल रहा है। नो दिनों तक राची के धुरवा इस्तित में जो नजारा देखने को मिलता था। शरधालू, बिहार, बंगाल और 36 गर से आते थे और मेहनों से इसका इंतिजार करते थे। लेकिन इस बार शिर्फ दूर से ही भगवान जगरनात की पूजा अर्चना की गई है। अंत में मैं आप से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट अवश्च करें। बहुत बहुत धन्यवाग।